सभी को गुड मॉर्निंग। आज हम सब एक कहानी सुनेंगे जिसका नाम है सोमा क्या बोए। बहुत पहले एक बूढ़ा रहता था, उसका नाम था सोमा। वह जंगल के पेड़ों से फल खाया करता था। एक दिन जंगल में घूमते घूमते वह एक नदी के किनारे पहुँचा। उस छोटी नदी ने कहा, तुम खेती क्यों नहीं शुरू कर देते? सोमा ने नदी के दोनों किनारों पर जगह साफ करके कुछ जई के दाने बोए। जैसे ही दाने पकने को आए, एक गिलहरी आई और दाने खा गई। तुम मेरे दाने क्यों खा रही हो? सोमा ने गिलहरी से पूछा। अगर तुमने चने बोए होते तो मैं उन्हें नहीं खाती, गिलहरी ने कहा। बूढ़े सोमा ने अपने खेत में कुछ चने बो दिए। जब चने उगे तब एक हिरण आया और उन्हें खा गया। तुमने मेरे चने क्यों खाए? सोमा ने उस हिरण से पूछा। हिरण बोला, अगर तुम मकई बोते तो मैं उसे नहीं खाता। अब बूढ़े सोमा ने अपनी ज़मीन पर थोड़ी मकई बोई। एक तोता आकर मकई के दाने चुगने लगा। तुम मेरी मकई क्यों खा रहे हो? सोमा ने उस तोते से पूछा। तोता बोला, अगर तुमने मूंगफली बोई होती तो मैं उसे नहीं खाता। बूढ़े सोमा ने अब कुछ मूंगफली बोई। कुछ समय बाद एक सियार आया और मूंगफली खाने लगा। सोमा ने उससे पूछा, तुम मेरी मूंगफली क्यों खा रहे हो? अगर तुमने शकरकंदी बोई होती तो मैं उसे नहीं खाता, सियार ने कहा। बूढ़े सोमा ने कुछ शकरकंदी बोई। उन शकरकंदियों को एक सुअर आकर खा गया। तुमने मेरी शकरकंदी क्यों खा रहे हो? सोमा ने सुअर से पूछा। सुअर बोला, अगर तुमने तिल बोए होते तो मैं नहीं खाता। बूढ़े सोमा ने थोड़े तिल ज़मीन में बो दिए। इस तरह से बूढ़े सोमा ने अलग अलग तरह की फसलें उगाना सीखा। वह और उसके जानवर दोनों मज़े से रहने लगे। क्या आपको भी ये चीज़ें खाने में मज़ा आता है?